Hello everyone, this is Gulenash Iqbal here and welcome to my channel Gulli Study Point. आज की इस वीडियो में मैं आप लोग की एक बहुत बड़ी प्रोब्लम सोल करने जा रही हूँ क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स के कॉमेंट्स आ रहे हैं थे कि मैं आप ये बताएए कि PGT English में literature में से कितने questions आते हैं और grammar में से कितने आते हैं तो ये तो बिल्कुल पका नहीं कहा जा सकता है कि इतने questions literature में से इतने grammar में से आएंगे लेकिन मैं हाँ में इतना जरूर बता सकती हूँ कि last year के paper में कितने questions आपके literature से आए थे कितने grammar से आए थे, कितने questions, किस writer से आए थे, किस points से आए थे ये सारी बाते मैं आज की वीडियो में बताने जा रही हूँ अगर वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को like और share करें और चैनल को subscribe करें और हाँ अगर किसी को किसी point या writer का MCQs या फिर previous years के PGT English के papers की जरूरत हो तो आप पर चैनल पर देख सकते हैं अगर चैनल को subscribe नहीं किया है तो चैनल को subscribe करें वीडियो को like करें तो चलिए शुरू करते हैं ये मैं आपको पिछले साल गई यानकि 2016 में paper form आपके भरे गए थे और एक्जाम हुआ था इसका 2019 में तो मैं उसी की बात कर रही हूँ कि इसमे कितने आपके writers हैं विल्यम शेक्सपिर हैं, विल्यम वर्सवर्थ हैं, जोन कीर्स हैं, पीबी शेल हैं, ओल्फरेड लोड टैनिसन हैं, मैथियो अर्नॉल्ड हैं, चार्स टीकंस, थोमस हार्डी, वॉल्ट वाइट मैन, टियस इलियट, मुलक राजानंद, नसी मिजेकिल, रोबर्ट अनिस्ट हैमिंग वे, विल्यम फॉर्कनर और कमला दास, यह सारे जो पोईट से इनमें राइटर्स हैं, यह सारे हैं, इसमें आपके स्लेबस में, लिटरेचर में से, तो इसमें मैं बताने जारी हूँ कि पिछले साल, यानि कि पिछले बार के पेपर में लगभग 55-60 के ब कि किस पॉइट के बारे में आपको ज्यादा अच्छे से पढ़ना है, किस राइटर के बारे में ज्यादा अच्छे से पढ़ना है, कौन ज्यादा इंपोर्टेंट है, तो चलिए शुरू करते हैं, देखें, शेक्सपियर का मुझे पता नहीं चला कि कितने कोश्टेंस जोन कीर्च से सबसे ज्यादा कोश्चन और छे कॉश्चन से आयं थे सिर्फ जोन कीर्च के केरेक्टर से और जोन इल्टन तो इस में है इंग popular से चार आ आयं थे. ऑलंफिर्ड लोड हैनि सन से भी चार आयं थे. मैथ्यों से भी केरेक्टर。 जो प्रिकंस में से चार आए थे थोमस हारडी से भी चार आए थे वॉल्ट वाइट मैंन से दो कोश्चन आए थे टीयस इलियर्ट से तीन मुलक राजानन से दो आए थे निसे मेजेकिल से पाँच आए थे तो मेरे कोडिंग नसी मेजेकिल मैथ्यो औरनॉल्ड चॉन कीर्स यह लिटरेचर वाले सेक्शन के लिए तो आप इन तीनों को बहुत अच्छे से प्रिपैर कीजिए रोबर्ट फ्रोस्ट से चार आए थे अनेस्ट हैमिंग वे से भी दो फॉलकनर से दो कमलदास से भी दो कोश्चन आए थे तो यह थे आकड़े और जो ग्रामर से हैं बाकि आ चार पांच चार शायद चार पांच के राउंड उससे आए थे तो और बागी जो आपके फिलिंग वर्डस आए थे वो भी चार कोश्चन से आए थे और यह एडियम सो एंड फ्रेसिस भी शायद आपके चार कोश्चन साई थे एडियम फ्रेसिस के लगबग मेरे कोडिंग जो मैंने आपका पेपर चेक किया है लास्ट एर का उसमें यही है कि लगबग चार-चार कोश्चन स हर चीज से उससे लिए गए हैं तो मेरे कोडिंग अब मैं आपको बताना जारी हूँ कि कौन से ज़्यादा मॉस्ट इंपोर्टेंट जो केरेक्टर हैं जोन कीरेट्स हैं मैथियो अनॉल्ड, निस्तमेजरेकिल और पीबी शैले यह चार केरेक्टर्स जो हैं सबसे जादा इंपोर्टेंट हैं पीजीटी इं और लगे रहेगे गिरामर पर अच्छे से ध्यान दीजिए क्योंकि और कई सार जो है आप प्रीवियस एसके पेपर को भी जरूर चेक किजिए क्योंकि टीजी टी इंगलिश के जो अभी साथ तारीख में पेपर हुआ था कैई सारे कोस्टेंस इसमें रिपीटिड कोस्टेंस और शायद आपको उनमें से कोई कोई कोश्टेंस आपको इस वाले एक्साम में भी टकरा जाए तो यह थी हमारी आज की वीडियो अगर किसी वीवर्स की किसी स्टूरेंट की कोई क्वेरी है या कुछ जाना चाता है तो प्लीज कमेंट कीजिए और अगर आप किसी भी पसंद आयों तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सकाइब करें वीडियो को शेर भी करें सलिए चलते हैं मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए बाबाई टेक केयर है वे नाइस दे और बेस्ट ओफ लक फॉर यूर एक्जाम तैयारी करते रहेगे